आमेन प्रेज प्रभु के नाम की स्तुति हो। इस अच्छे समय के लिए मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ। हम लोग रोमियो के खत को आठवां अध्याय में हमने आके पॉज किया था। उसके दरमियान बीच में कुछ लोग नए जुड़े तो इसके लिए हम उसको रिविजिट कर रहे हैं। और चैप्टर फाइव में हम लोग अभी आ पहुँचे हैं। पिछले हफ्ता हम लोग ने वर्सेस वन वर्सेस वन को जो है हम लोग ने सीखा था we have peace with God जब uh, जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो हमारे खुदा के साथ अपने uh, खुदा के साथ अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से सुलह रखे करके हिंदी और उर्दू में है लेकिन सुलह रखे करके नहीं है बल्कि we have peace with God में खुदावंद के साथ यीशु मसीह के वसीले से क्या हुआ है? सुलह हो। That is what you have to write in your Urdu and in the Bible also. ये चैप्टर फाइव में रुककर एक जब हम लोग सीख रहे थे इंट्रोडक्शन में मैंने कुछ बात तो आप लोगों को कहा था। चैप्टर फाइव वर्सेस वन से लेके एट थर्टी नाइन तक। Chapter five verses one verses eight chapter eight का वर्सेस थर्टी नाइन तक जो है ये एक ब्लॉक है, ठीक है, ये एक ब्लॉक है। हम लोग ने ऑलरेडी चैप्टर वन से लेके फोर तक का एक ब्लॉक हम लोग ने खत्म किया, जिसमें हम लोग ने देखा कि no one in the world has righteousness of God. दुनिया में किसी के हाथ में भी खुदावंद का रास्तबाजी नहीं है। खुदावंद के स्टैंडर्ड और डिमांड के हिसाब से हर एक व्यक्ति, वो चाहे यहूदी हो या गैर कौम हो, अन्य जाति हो, कोई भी होने दो, खुदावंद के स्टैंडर्ड के सामने हर एक व्यक्ति गिरा हुआ है, पाप के मातहत करके हम लोग। और ऐसे शख्स को छुड़ाने के लिए, छुटकारा देने के लिए, उनको उनकी गुनाहों को माफ करने के लिए, उन्हें रास्तबाज ठहराने के लिए व्हाट गॉड इज डूइंग, खुदावंद क्या करता है करके हम लोग ने पिछले क्लासेस में देखा था। खुदावंद यीशु मसीह के जरिए से अपने बेटे को मेरे और आपके बदले में बलिदान पे सूली पर चढ़ाया और उसके बलिदान के वसीले से वो कफारा होकर एज एन अटोनमेंट मेरे और आपके लिए मरा और उस यीशु पर विश्वास करने वाले को परमेश्वर रास्तबाज ठहराता है। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, रास्तबाज ठहराना मतलब खुदावंद के सामने we have a right standing.
लीगल स्टैंडिंग बिफोर गॉड. कभी भी नहीं था हमको, क्योंकि हमारे हर एक काम खुदावंद के सामने हम लोग खड़े नहीं रह सकते थे। लेकिन जीसस पर हमने जब विश्वास किया, we have a right standing before God. ये है हम लोग ने अभी तक देखा, ठीक है। अभी पांच से लेके पांच का chapter one, chapter five verses one से लेके एट का थर्टी नाइन तक अगला ये ब्लॉक में हम लोग देखेंगे कि ऐसा ईमान से रास्तबाज ठहराए हुए लोग, the one who are justified by faith, अभी आगे क्या है, आगे क्या है? खुदावंद के सामने धर्मी ठहराया, बस काम खत्म हो गया क्या? गुनाह की माफी मिल गई, फॉरगिवनेस ऑफ सिन मिल गया, बस काम खत्म हो गया क्या? नहीं, आगे को क्या है, आगे किस तरह जीना है और आगे का ब्लेसिंग्स क्या है। ऐसा रास्तबाज ठहराने के बाद उस बिलीवर का ब्लेसिंग्स क्या है, उस जस्टिफिकेशन ऑफ फेथ का आउटकम क्या क्या है, वो सब हम लोग ये आगे के चैप्टर्स में देखेंगे। समझ में आ रहे हैं ना आप लोगों को?
यस।
तो चैप्टर सिक्स का आ, अगर हम लोग आएंगे चैप्टर सिक्स वर्सेस फोर में जब हम लोग आएंगे चैप्टर सिक्स वर्सेस फोर, देखो क्या लिखा है, मैं उर्दू बाइबल में से पढ़ता हूं। चैप्टर सिक्स वर्सेस फोर, बस मौत में शामिल होने की बपतिस्मा के वसीले से हम उसके साथ दफन हुए, ताकि जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीले से मुर्दे में से जिलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चले। Did you see that? जिस तरह यीशु मसीह को बाप ने जिलाया, हमको भी जिलाएगा कर कर नहीं बोल रहा है, हमको जिलाएगा, लेकिन वो चैप्टर एट में है। जिस तरह यीशु मसीह को मुर्दों में से जिलाया, हमको भी एक दिन जिलाएगा, लेकिन वो बात की बात है। वो टाइम के पहले तक मैं और आप लोग किस तरह जीना है, उधर लिखा है छठवां वचन में कि उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चले। You got it? तो चैप्टर फाइव वर्सेस वन से लेके एट का थर्टी नाइन तक हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी बता। तो खुदावंद के सामने, परमेश्वर के सामने रास्तबाज ठहराया हुआ व्यक्ति ही आगे को नई जिंदगी चल सकता है। अपनी भाषा में, सिंपल भाषा में बोलूंगा तो खुदावंद से नई जिंदगी मिला हुआ लोग ही क्या हो सकता है, नई जिंदगी के चाल में चल सकते। करेक्ट?
तो पहला फोर चैप्टर में हमारा कोई आ, बोलते हैं ना आ, हमारा कोई योगदान नहीं था, नहीं तो हमारा कोई पार्टिसिपेशन नहीं था। बस हमारा पार्टिसिपेशन क्या था? हमने जीसस पर बिलीव किया, हमने अपने पाप का रिपेंट किया, इसके अलावा दूसरा कोई पार्टिसिपेशन नहीं। परमेश्वर ने यीशु मसीह के जरिए से किया हुआ काम है मुझे और आप लोग को छुड़ाया। लेकिन पांच का एक से लेके आठ का एट थर्टी नाइन तक अगर हम लोग पढ़ेंगे तो हमारा पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा है। हम अभी नए चाल, नई जिंदगी के चाल को चलना है, हमारा सैंक्टिफिकेशन के बारे में, नहीं तो पाकजी के बारे में। That is the main topic here. तो पहला चार पहला चार चैप्टर का मेन टॉपिक क्या था? जस्टिफिकेशन, रास्तबाज ठहराना। पांच से लेके आठ तक का चैप्टर का टॉपिक है सैंक्टिफिकेशन, सैंक्टिफिकेशन। तीसरा टॉपिक है पांच का ले पांच से लेके आठ तक का तीसरा टॉपिक ग्लोरिफिकेशन, नहीं तो जलाल पाना, महिमा पाना। तीन बात, तीन वर्ड है। पहला चार चैप्टर जस्टिफिकेशन, पांच से लेके आठ चैप्टर सैंक्टिफिकेशन, मतलब पवित्रता, पाकजी में बढ़ना। It is a daily process. And number three क्या है? ग्लोरिफिकेशन। हमारे मुर्दे हुए मरे हुए शरीर को पवित्र आत्मा जिस तरह यीशु मसीह को मुर्दों में से जिलाया, वैसा हमको भी जिलाने वाला है। It is a future glory. ठीक है, तो ऐसा तीन वर्ड में आप लोग रोमन्स का बुक को क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। ठीक है, कोई भी अगर पूछेगा पहला आठ चैप्टर में क्या है सिस्टर, क्या है ब्रदर, तीन वर्ड में बता सकता है। पहला चार चैप्टर जस्टिफिकेशन, पांच से लेके आठ चैप्टर में दो सब्जेक्ट है, एक सैंक्टिफिकेशन और दूसरा क्या है, ग्लोरिफिकेशन। थ्री हेडिंग में ये बात पहला आठ चैप्टर हम लोग सीख सकते हैं। ऑलराइट, तो हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और हमारा ब्लेसिंग भी है। हमारा ब्लेसिंग एंड हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बताया। हमारा ब्लेसिंग क्या है? हमको मिला हुआ सबसे बड़ा ब्लेसिंग क्या है? हमको मिला हुआ सबसे बड़ा ब्लेसिंग सैल्वेशन है, नजात है हमारा सबसे बड़ा ब्लेसिंग। हमारे गुनाह को परमेश्वर ने माफ किया। God has forgiven our sins, that is the greatest blessing. और क्या दिया? माफ खाली नहीं किया, बल्कि अपने आत्मा को हमारे अंदर दिया। He gave his Holy Spirit in us. Chapter five का फाइव जरा देखें, चैप्टर फाइव का फाइव। और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती, क्योंकि रूह अल कुदुस जो हमको बख्शा गया है उसके वसीले से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई है।
I'll read it in English, chapter 5, verses 5. And hope does not disappoint, because the love of God has been poured out within our hearts through the Holy Spirit who has given to us. हमको मिला हुआ दूसरा ब्लेसिंग क्या है? होली स्पिरिट, पवित्र आत्मा का दान मुझे और आप लोग को मिल गया। Holy Spirit, the Holy Spirit will help the believer in this journey. ये यात्रा में पवित्र आत्मा उसको मदद करता है। बहुत सारा ब्लेसिंग्स हम लोग ऐसा करते जाएँगे तो बहुत लंबा लिस्ट हो जाएगा। तीसरा मेन ब्लेसिंग, हमको उम्मीद मिल गया, होप। दुनिया के जैसा उम्मीद नहीं है। कल बारिश होगा क्या ब्रदर? शायद होएगा, ऐसा नहीं, शायद नहीं, it is certain now. हमें जलाल मिलेगा, सर्टन है, it's a guaranteed hope. ऐसा फिफ्टी फिफ्टी नहीं chances, it is a guaranteed hope, it's a blessing. हम लोग उम्मीद नहीं थे, उम्मीद बिना उम्मीद वाले लोग थे हम लोग इस दुनिया में, लेकिन because of Jesus Christ now we have hope. देखो चैप्टर फाइव वर्सेस टू जरा देखिए, पांच का दो जरा देखिए। जिसके वसीले से ईमान, ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम है और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फख्र करते हैं। We boast in the hope of glory of God. Three बात हम लोग ने देखा, हमारा खुद का salvation is a blessing. Number two, हमारे अंदर दिया वो होली स्पिरिट का इनफिलिंग, ये हमारा लाइफ जर्नी में हेल्प करने के लिए होली स्पिरिट हमें दिया गया है। नंबर थ्री, हम लोग ऐसे ही लोग नहीं है, हम लोग we are people who has a blessed hope, certain joyful hope, उम्मीद वाले लोग हैं। Praise the Lord. ऐसा प्रिविलेज दुनिया में कौन किसको है, जरा बोलिए मुझे, जिसका गुनाह बख्श <laughs> के माफ किया गया, जिसको उम्मीद दिया गया, जिसके अंदर रूहुल कुदुस दिया गया, होली स्पिरिट दिया गया, इतना प्रिविलेज लोग दुनिया में कोई नहीं। सो अभी हम लोग जो है चैप्टर फाइव का एक से लेके ग्यारह में रास्तबाज ठहरा हो गया, वो ठहरे हुए लोगों का, नहीं तो the one who are justified, उनका ब्लेसिंग्स को हम लोग देख रहे हैं। पहला ब्लेसिंग क्या है हम लोग ने पिछले हफ्ता देखा। अगर आप लोग को और एक बार उसको सुनना है तो मेरे यूट्यूब चैनल में जाके देख सकते हैं। चैप्टर फाइव वर्सेस वन और टू को पिछले हफ्ते का रिकॉर्डिंग उधर डाला है, आप लोग जाके सुनिए उसे। फर्स्ट ब्लेसिंग क्या है? We have peace with God.
That is a number one blessing. आप लोग ने एक बात देखा, खुदावंद के साथ हमारा सुलह हुआ है। We have peace with God. It does not say peace of God. Peace of God करके नहीं बोल रहा है, बल्कि क्या बोल रहा है? Peace with God. Difference है। फिलिपियों के खत में आप लोग देखिए, फिलिपियों के खत में क्या है? Philippians chapter four verses seven, chapter four verses seven, फिलिपियो चार का सात, क्या लिखा है वहां पे? वापस से लिखा है कि तो खुदा का इत्मीनान, the peace of God. Verses nine जरा देखिए, नौवा वचन, चार का नौ। जो बातें तुमसे, तुमने मुझसे सीखा और हासिल की और सुनी और मुझसे देखी, उन पर अमल किया करो, तो खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है, गॉड ऑफ पीस। आपके नोट में ये तीन बात लिखना, God of peace, peace of God, peace with God. ये ये पीस करके वर्ड आज का ये मीटिंग में बहुत जरूरी है सुनने के लिए, क्योंकि आज हम लोग जो रहता है वो मिडिल ईस्ट में ये चीज नहीं है। <laughs> एक ही खुदावंद है who is called as God of peace, Bible का खुदावंद। ये सुन के भी किसी को एक खुशी भी नहीं लग रहा है मुझे। There is only one God who is called as God of peace. लड़ाई करवाने वाला खुदावंद नहीं है, झगड़ा लगाने वाला खुदावंद नहीं है, आपस में मार गिराने वाला खुदावंद नहीं है, बल्कि is called as God of peace. Hallelujah. ये गॉड ऑफ पीस के साथ हमारा क्या हो गया? पीस विथ गॉड। पांच का दो, रोमियो पांच का एक और दो। खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से उस गॉड के साथ हमारा क्या हो गया? सुलह हो गया। We have peace with God. परमेश्वर के साथ पीस हो गया हुआ लोगों के अंदर क्या है? Peace of God. Philippians four seven. देखा आपने?
God of peace, peace with God. Number three, peace of God. तो मैं आपसे एक बात पूछूँ, सच में आज दुनिया में किसके अंदर है परमेश्वर का शांति? जो परमेश्वर के साथ मेल मिलाप हो गए वे लोगों के, नहीं तो प्रभु के लोगों के अंदर ही है शांति। पूरा दुनिया में अशांति फैला हुआ है। आपका लाइफ सिचुएशन में शायद चारों तरफ आंधी तूफान होंगे, शायद आपको लगता भी होगा कि बोट अभी डूब जाएगा, आपको लगता होगा कि ये डूब के हम लोग मरने वाला है। मैं एक बात कहता हूँ, if God of peace is there in that boat, अगर उस बोट में शांति का राजकुमार है तो आंधी और तूफान और लहरें को शांत करने वाला खुदावंद है ये खुदावंद। हालेलुया। आपका लाइफ का सिचुएशन में if you are not feeling peace, that does not mean God is not existing. उसका मतलब ये नहीं कि खुदावंद एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, उसका मतलब ये नहीं है कि खुदावंद झूठा है, उसका मतलब ये नहीं कि खुदावंद का वचन सच नहीं है। If you are not experiencing God's peace today, it is my prayer, मेरा प्रार्थना ये प्रभु का वचन आपके अंदर वो शांति, the true peace को दे। हालेलुया। तो नंबर वन ब्लेसिंग क्या है? We have peace with God. Second blessing क्या है? What is the second blessing? Second blessing हम लोग पढ़ेंगे रोमियो के खत पांचवा अध्याय उसका आ, दूसरा वचन को पढ़ेंगे। Second verses, Romans chapter five verses two. जिसके वसीले से, ठीक है, हम लोग एक एक वर्ड ऐसा देख के हम लोग जाएँगे तो अच्छे से समझ में आएगा। जिसके द्वारा, हिंदी में लिखे, जिसके द्वारा विश्वास के कारण उस अनुग्रह तक जिसमें हम बने हैं हमारी पहुँच भी हुई। जिसके वसीले से ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम है। अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो सेकंड ब्लेसिंग क्या है, इंग्लिश में आप लोग लिख सकते हैं, we have obtained, we have obtained our introduction into the grace.
हमें उस फजल में रसाई हुई। That is the second blessing. What is the second blessing? दूसरा ब्लेसिंग क्या है? कि हमारे यीशु मसीह के कारण हमें उस कृपा में हम पहुँच गए। We have re, we, we are standing in that grace. We are, we have obtained the introduction into that grace. अभी उर्दू में रसाई हुई करके लिखा है, रसाई हुई, राइट? इंग्लिश में कुछ ट्रांसलेशन में लिखा है कि एक्सेस, एक्सेस, रसाई हुई। उर्दू में रसाई का मतलब क्या है? पहुँच, राइट?
पहुँच।
पहुँच, पहुँच। हिंदी में और उर्दू में कुछ ट्रांसलेशन एक्सेस है, लेकिन एक्सेस, पहुँच, रसाई से भी एक अच्छा वर्ड इंट्रोडक्शन है। इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन आप लोग लिख सकते हैं अपने नोट में, इंट्रोडक्शन। तो इन, मुझे खुदावंद के फजल में इंट्रोडक्शन करना है तो इंट्रोडक्शन करने वाला कोई होना चाहिए ना। There should be someone who is introducing me, right? मैं एक मिसाल देता हूं, आप लोगों को समझ में आएगा। ये पुराने जमाने के राजाओं के दरबार में मुझे राजा को मिलना है बोल के ऐसी घुस के नहीं जा सकता। आपको राजा के सामने खड़ा होने के लिए इंट्रोड्यूस करने वाला कोई होना चाहिए, आप ऐसे नहीं घुस सकते। तो वो आकर पहला राजा को बोलेगा, आ, ऐसा एक बंदा आया है, so and so person, he wants to meet you, this is his case, ये है इसका केस। तो ये इंट्रोड्यूसर आपको इंट्रोड्यूस करके आपको उस राजा के सामने इंट्रोडक्शन करता है। ये मीनिंग है यहाँ पे। हम लोग खुदावंद के सामने, परमेश्वर के सामने ऐसे नहीं जा सकते थे। मैं बहुत अच्छा हूँ, मैं बहुत अच्छी हूँ, मेरा बहुत काम अच्छे हैं। We cannot go by our strength. अपने ताकत और अपने कोई अच्छे कामों से हम प्रभु के सामने नहीं जा सकते थे। Who is our introducer? किसने इंट्रोड्यूस किया हमें? यीशु मसीह ने मुझ और आप लोगों को उस फजल में, उस ग्रेस में, उस परमेश्वर के सामने हमें इंट्रोड्यूस किया। That is the second blessing. Hallelujah. तो ये जो वर्स है ये सब परमेश्वर यीशु मसीह के कारण हो रहा है। It is all because of Jesus. कुछ वर्सेस आप लोग जरा देखिए, पाँच का ग्यारह जरा देखिए, पाँच का ग्यारह, और सिर्फ यही नहीं बल्कि अपने खुदावंत यीशु मसीह के तुफैल तुफैल से तुफैल से राइट तुफैल से जिसके वसीले से अब हमारा खुदा के साथ मेल हो गया है, मेल हो गया मतलब we have reconciled with God because of Jesus. Is the introducer. यीशु ने इंट्रोड्यूस किया, इसके लिए खुदा उनके साथ हमारा मेल हुआ, मैं अकेला गया नहीं। Hallelujah. This is a basic Christian truth. This is a basic Christian doctrine कि Jesus introduced me to the Father. हम लोग गाते हैं ना, हैं? आ, आ, बेटे ने बाप से मिलाया है, जब से प्यारा यीशु आया। उसमें एक लाइन है ना, याद है क्या लिख क्या है, इसको याद है तो जरा गाइए।
पिता ने पुत्र से पुत्र पुत्र ने पिता से ही मिलाया।
हाँ एग्जैक्टली, पुत्र ने पिता से मिलाया। What a statement is this. क्यों मिलाना पड़ा मालूम है? मैं अपने शक्ति और सामर्थ्य से विथ my nature मैं बाप के पास नहीं जा सकता था, लेकिन पुत्र ने है पिता से मिलाया। हालेलुया। हम लोग लास्ट में एक गीत गाकर आनंद के साथ इस जूम से जाएंगे। Praise the Lord. पुत्र ने है पिता से मिलाया। हालेलुया। क्या खूबसूरत है ये बात। कितना बार गाएंगे तो भी कम पड़ेगा। पुत्र ने है पिता से मिला। किसको? मुझे और आपको। What a grace is this, what a love is this. This is our second blessing. ये ब्लेसिंग को छोड़कर हम लोग उधर जाएगा, इधर जाएगा, वो मिलेगा, ये मिलेगा, दुनिया का सब ब्लेसिंग बोलकर इतना बड़ा ब्लेसिंग को छोटा करना कितनी गुनाह की बात है। जरा सोचिए, जरा सोचिए। दुनिया को बनाने वाला क्रिएटर के साथ जीसस ने मुझे मिलाया, इससे और बड़ा ब्लेसिंग क्या है? बोलिए, इससे और बड़ा ब्लेसिंग क्या है? There is no other blessing than this. Hallelujah. हाँ, तो यीशु के वसीले से, it is because Jesus is our introducer. तो पांच का ग्यारह में देखा, फाइव ट्वेंटी वन जरा देखें, फाइव ट्वेंटी वन। तो आप हेडलाइन नहीं तो सब डिवीजन में ऐसे लिखना, Jesus is the introducer versus लिखना, पांच का ग्यारह, पांच का ट्वेंटी वन, फाइव ट्वेंटी वन, पांच का इक्कीस। ताकि जिस तरह गुनाह ने मौत के सबब से बादशाही की, उसी तरह फजल भी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। Did you see that? Because of Jesus Christ. Chapter 6 verses 23. छह का तेईस जरा देखिए।
सिक्स ट्वेंटी थ्री, क्योंकि गुनाह का मजदूरी, गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदावंद की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में, इट इज थ्रू जीसस, हमेशा की जिंदगी है। सच में मैं ऐसे ही जाता होता, जाता होता तो मैं क्या होता, वहाँ पर क्या है, मौत। लेकिन because I have an introducer, मुझे इंट्रोड्यूस किया हुआ यीशु मसीह के वसीले से मुझे क्या है, अब्दी जिंदगी है, इटर्नल लाइफ। अगला सात का पच्चीस, seven twenty five, Romans seven twenty five, अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से खुदा का शुक्र करता हूँ। Because of Jesus Christ I thank God. किसके लिए? गरज में खुदा, गरज में खुदा अपनी अक्ल से तो खुदा की शरीयत का, मगर जिस्म से गुनाह के शरीयत का महकूम हूँ। Okay, I thank God through Jesus Christ because I have a daily victory, not because I have a strength in me, because of Jesus. Hallelujah. यीशु मसीह के कारण I have a daily victory over sin. Sin का स्ट्रगल डेली है, है कि नहीं? Daily, every time, every seconds we are prone to sin. लेकिन पॉल कहता है thank Lord because of Jesus Christ. अगला 8:39, आठ का, हाँ, चैप्टर 8 वर्सेस 39, देखो क्या लिखा है। ना गहराई और ना कोई और सृष्टि हमारे प्रभु परमेश्वर से जो हमारे प्रभु मसीह यीशु में है अलग कर सकेगी। No one can separate us from the love of Christ. Why? Because through Jesus Christ, यीशु मसीह के जरिए से we have come before the Father. Hallelujah. It's not our merit. हमारा मेरिट से नहीं आया है, हमारा कोई एड्रेस से नहीं आया है, हमारा कोई अत्ता पता नहीं है। It's because of the address of Jesus Christ. It's because of the name of Jesus Christ. It is because of the merit of Jesus Christ. It is because of the righteousness of Jesus Christ. It is because of the work of Jesus Christ. It's all Jesus Christ. Because of Jesus, we come before the Father. Hallelujah. Second blessing.
तो क्या है सेकंड ब्लेसिंग? हमको इंट्रोड्यूस किया फादर के सामने, इंट्रोड्यूस। और वो वर्ड देखा आपने चैप्टर फाइव में, देखिए पांच का दो और एक बार देखिए, जिसके वसीले से ईमान के सबब से, इट इज बाय फेथ, ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर हम कायम होंगे करके नहीं लिखा है, कायम है। It is a present standing. Hallelujah. It is a present standing. मुझे आप लोग को परमेश्वर यीशु ने जब भी परमेश्वर के सामने इंट्रोड्यूस किया, हमको क्या ब्लेसिंग मिला? क्या ब्लेसिंग मिला? पास्टर जी प्रभु के दया से प्रभु में आने के बाद दुबई में आए हम लोग। <laughs> Is that? No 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 no. प्रभु में आने के बाद बच्चे सारे अच्छे नंबर से पास हो गए। No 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 no, that is not. परमेश्वर को खुद मुझे और आप लोग को मिल गया। God himself gave himself to us. Hallelujah. What is the present blessing? God giving himself to us in his graciousness. खुदावंद खुद ही। यीशु ने क्या बोला? I am with you even at the end of the age. मैं तुम्हें कभी अनाथ करके नहीं छोड़ूंगा। Emmanuel, God is with us. परमेश्वर खुद, <laughs> गॉड हिमसेल्फ। आज, आज मसीह लोगों का प्रॉब्लम, यीशु देता हुआ चीजें चाहिए, जीसस ने उतना नहीं चाहिए तो चलेगा, जीसस देता हुआ चीज। What God gives me, that benefits, that gift. But brothers and sisters, not the gift, but the giver of that gift. वो दानों को देने वाला गिवर ही मेरे जीवन में आया। How privileged we are. This is the second, uh, blessing. We have obtained our introduction into the grace. इसका कुछ कुछ वर्सेस भी है। एफिशियंस 2:18 इंट्रोड्यूस कर का, इंट्रोड्यूस वर्ड का मतलब एफिशियंस 2:18, एफिशियंस 3:12 वर्सेस लिख से, लिख के ले सकते हैं। Ephesians 2:18, Ephesians 3:12। Number third blessing, तीसरा ब्लेसिंग, चैप्टर 5 वर्सेस 2, और एक बार जरा देखिए, कंटिन्यू पढ़ेंगे। और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फख्र करते हैं। What is the third blessing? We boast in the hope of the glory of God.
ये लोग जब भी ज्यादा अपने बारे में चढ़ा के बोलने वाले लोग सुनेगा तो ये समझ लेना इसके अंदर सच में एक खुदावंद का काम हुआ नहीं है। जिसके अंदर खुदावंद का काम जोरावर से हुआ है ना, वो अपने आप को बहुत छोटा ही दिखता है। He feel himself as an infant. Praise the Lord. तो खुदावंद ग्रेट है और वो ग्रेट खुदावंद का एक झलक देखा हुआ व्यक्ति कैसा अपने बारे में बोलकर बोस्ट कर सकता है, फकर कर सकता है? He cannot. Praise the Lord. तो एक नेगेटिव बोस्टिंग भी है, एक पॉजिटिव बोस्टिंग भी है। नेगेटिव बोस्टिंग किधर से आता है? नेगेटिव फकर करना, नहीं तो आ, हिंदी में लिखा है कि आ, हम पांच का दो, घमंड, नेगेटिव घमंड, वो जिस्म से आता हुआ घमंड है। आप लोगों को याद होगा फिलिपियों के खत में पॉल कहता है मुझे जिस्मानी तौर से घमंड करने के लिए बहुत कुछ है। याद है आप लोगों को? आठ बातें वहां पर, तीन का एक से जरा देखिए, आ, तीन से एक से नहीं, आ, आ, तीन का चार, तीन का चार। पर मैं तो शरीर पर भी भरोसा रख सकता हूं, यदि किसी को और शरीर पर भरोसा रखने का विचार हो तो मैं उससे भी बढ़कर कर सकता हूं। घमंड करने के लिए क्या है घमंड करने के लिए पौलुस के पास? देखो, आठवें दिन में खतना हुआ, नंबर वन। नंबर टू, इसराइल का वंश। नंबर थ्री, बेन्यामीन के गोत्र का हूं। नंबर फोर, इब्रानियों का इब्रानी हूं। ये चार बातें ना हम लोग को मिलेगा ही नहीं। <laughs> ये जो पॉल को बाय बर्थ मिला हुआ चार बातें। Praise Lord. अभी आगे जो बोलता हुआ बात उसने खुद कमाया हुआ बात है। पहला चार तो भूल जाओ हम लोग, नहीं मिलने वाला, सपना भी नहीं देखना। बाकी का चार पॉल ने कमाया हुआ है। देखो क्या है बाकी का चार।
व्यवस्था के विषय में यदि कहूँ तो फरीसी हूँ। मतलब ओल्ड टेस्टमेंट में लिखा हुआ पूरा लॉ वैसे के वैसे मैं ओबे करता हूँ, वैसे के वैसे मैं पालन करने वाला व्यक्ति हूँ। अगला, उत्साह के विषय में यदि कहूँ तो कलिसिया को सता सताने वाला हूँ। कलिसिया को क्यों सताया मालूम है उसने? क्योंकि उतना जील था यहूदी रिलीजन के ऊपर। ये यीशु कौन है जो यहूदी रिलीजन को चैलेंज कर रहा है, सारे लोगों को खत्म कर रहे हैं। तो वो जील से जाकर स्टीफनस को मारा, सारे लोगों को, कलीसिया के लोगों को बंदी बना के जेल में डाल दिया। वो जील, खुदावंद के लिए जील। पॉल बोलता है ऐसा जील यहूदी में बहुत कम लोगों को पाया जाता है, मेरे, मेरे अंदर वो जील था खुदावंद के लिए। अगला, और व्यवस्था की धार्मिकता के विषय में यदि कहूँ तो निर्दोष। मतलब लॉ को मैं अगर ठीक से बाहर से शारीरिक तौर से मैंने क्या किया है, सब कुछ मैंने परफेक्टली ओबे किया है। शब्द को ओबे किया है, सैक्रिफाइसेस को ओबे किया है, माँ बाप को ऑनर किया है, चोरी नहीं किया है, व्यभिचार, no, never I have done. आठ ग्रेट क्वालिटीज, कॉन्फिडेंस। अभी सातवां वचन जरा देखें। परंतु जो बातें मेरे लाभ की थी उन्हीं को मैंने मसीह के कारण हानि समझी। <laughs> आठ बातें हैं उसको फकर करने के लिए, घमंड करने के लिए, लेकिन जीसस को देखा तो उसका हाइट उसको पता चल गया। आज भी लोग चौड़े चौड़े करके क्यों घूमते हैं मालूम है? जीसस को नहीं देखा है। जीसस का हाइट देखेगा तो वो कितना छोटा करके समझ में आ जाएगा। Praise the Lord. जीसस का हाइट देखा हुआ व्यक्ति को पता चलेगा, यो what I am, nothing. तो यीशु के लिए हानि समझा हुआ पौलोस के लिए अभी घमंड का बात क्या है? गलातियों के खत छठवां अध्याय उसका चौदहवां वचन, गैलेशियंस सिक्स फोर्टीन, गलातियों छह का चौदह, सिक्स फोर्टीन। पर ऐसा ना हो कि मैं और किसी बात का घमंड करूँ, केवल हमारे प्रभु यीशु मसीह के क्रूस का, जिसके द्वारा संसार मेरी दृष्टि में और मैं संसार की दृष्टि में क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। पौलुस का घमंड अभी किधर है?
किधर है? On the cross of Jesus Christ. Jesus अभी सूली में था, चेले लोग किधर थे? दूर दूर था ना, दूर खड़ा हुआ कि क्यों पास क्यों नहीं गया? शर्मिंदा है। डर तो अलग बात है, उसके अलावा एक शर्मिंदा है। क्रॉस के साथ क्रॉस को रखकर कोई घमंड नहीं करेगा। इलेक्ट्रिक चेयर मौत के बारे में मालूम है? इलेक्ट्रिक चेयर में लोगों को बिठा के मार देते हैं। इलेक्ट्रिक चेयर में बिठाकर पुराने में जमाने में जो होते हैं लोगों को इलेक्ट्रिक चेयर में बिठा के इलेक्ट्रिक डाल देगा, मार देता है। कोई ऐसा बोला समझो मैं इलेक्ट्रिक चेयर पर घमंड करता हूं, आप क्या बोलेंगे उस आदमी को? He is a fool. Electric chair पर घमंड करता तो इलेक्ट्रिक चेयर के बदले सूली डाल दो। पॉल कहता है कि मैं सूली पर घमंड करता हूं, लोग बोलेंगे यू आर फूल. अरे इब्रानियों के इब्रानी, इसराइलियों के इसराइली, फरीसी, इस बात पर घमंड कर। पॉल करेगा यीशु का सूली ने मेरा हर एक दुनिया का घमंड को कीला ठोक दी। Praise Lord. क्या हमारे घमंड सारे सूली के कीले पर ठोके हुए हैं क्या? Praise Lord. घमंड गया है कि नहीं गया करके कैसा मालूम पड़ता है मालूम है? जीसस को लोगों ने आकर जब स्पीयर किया, उनके साइड में आकर स्पीयर किया, तो जीसस वहां पर कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया। He was completely silent. भाई, he was dead. सूली पर नेल्ड, is dead. अगर घमंड होएगा तो क्या होएगा मालूम है? थोड़ा सा लगेगा तो बोलना शुरू हो जाएगा, मुझे नहीं, आपको नहीं पता मैं कौन हूं, मैं क्या क्या कर सकता हूं, मेरा वैसा हिस्ट्री है, मेरा ऐसा, देखो शुरू हो गया कैसा। लेकिन एक मरा हुआ आदमी घमंड नहीं करेगा। सूली में नेल्ड हो गया वो आदमी घमंड नहीं करेगा। He will not take pride. Pride बहुत कुछ बातों में होता है घमंड, है कि नहीं? रेस के बारे में घमंड, मतलब कौन सा कौम का है घमंड, है कि नहीं? मसीह में आने के बावजूद भी अपना इधर अपना चर्च में नहीं देखा, लेकिन मैं बहुत ऐसा ट्रेडिशनल चर्चेस में देखा है कि हम लोग वो परिवार से, हमारा ये परिवार में इतने इतने ऐसे ऐसे बड़े बड़े लोग हैं, अपना कास्ट के बारे में, अपने रेस के बारे में घमंड करने वाले। कुछ लोग प्लेस के बारे में घमंड करते हैं, हम लोग इस जगह से, हम लोग वो फलाना जगह से कर रहे हैं, प्लेस के बारे में। कुछ लोग फेस के बारे में घमंड करते हैं, मुझे बहुत अच्छा फेस दिया है। Pride on face, pride on race, pride on place. घमंड बहुत तरीके का है।
घमंड दिखाने के लिए बहुत तरीका भी है कि नहीं? प्राइड ऑन एजुकेशन, अच्छा पढ़ाई होगा तो एजुकेशन है करके प्राइड करना, घमंड करना। लेकिन पॉल कहता है all this is nailed. Brother जी ये एक ही बार नेल करना है क्या? जब जब ये उठ कर आता है ना, तब तब नेल कर देना है। <laughs> ये है daily dying on the cross का मतलब। ऐसा खड़ा हो जाता है ये घमंड हर एक के अंदर है। प्रचार करने वाला मेरे अंदर भी खड़े हो जाता है, आप लोगों के अंदर भी ये घमंड उठ जाता है। All that time we have to nail it on the cross. Hallelujah. तो एक नेगेटिव बोस्टिंग है, नेगेटिव घमंड है, लेकिन यहां पर जो बोलता हुआ क्या है, verses chapter 5, Romans chapter 5 verses 2, Romeo 5 का 2, क्या है वो घमंड जो पॉजिटिव है, जिसके द्वारा विश्वास के कारण उस अनुग्रह तक जिसने, जिसमें हम बने हैं, हमारी पहुंच भी हुई और परमेश्वर की महिमा की आशा पर घमंड करते हैं। We boast in the hope of the glory of God. This is the positive boasting. अगला तीसरा वचन में इसको एक्सप्लेन करूंगा। तीसरा वचन में अभी मैं नहीं जा रहा हूं। तीसरा वचन में वो वर्ड का लिए मैं आपको दिखा रहा हूं। तीसरा वचन जरा देखिए, 3। और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फक्र करते हैं। केवल यही नहीं वरना हम क्लेशों में भी घमंड करते हैं। <laughs> This is a positive boasting. तो मेरे प्रियो, आज ये बाइबल क्लास जब भी चल रहा है, हम अपने आप से पूछ रहे हैं, मेरे अंदर कौन सा घमंड है? Is it a positive one और is a negative one? मेरे अंदर मैं किस बात पर ज्यादा घमंड होता हूं? मैं सच में जीसस का उस ग्रेटनेस को देखा है क्या? Hallelujah. We have to ask this, keep on asking us, क्योंकि मत्ती 5 का 3 में लिखा है कि who is blessed, कौन है मुबारक? Blessed are the poor in spirit. जो आत्मा में गरीब है वो है मुबारक।
हालेलुया। तो तीसरा ब्लेसिंग हम लोग थोड़ा देखेंगे। क्या है तीसरा blessing? We boast in hope of the glory of God. You Romeo तीन का सत्ताईस से पॉल कहता है कि पूरा जो नेगेटिव बोस्टिंग है वो खत्म हो गया। तीन का सत्ताईस से जरा देखिए। तो घमंड करना कहाँ रहा? उसकी तो जगह ही नहीं। There is no place for boasting. देखा आपने? मैं उसको उर्दू में भी पढ़ता हूँ। बस फकर कहाँ रहा? इसकी गुंजाइश ही नहीं। तो प्रभु के लोगों के अंदर नेगेटिव फकर का नहीं तो नेगेटिव घमंड का गुंजाइश ही नहीं होना चाहिए, नाम ही नहीं होना चाहिए प्रभु के लोगों के अंदर। There should not be a name in our life of human boasting. Praise the Lord. दुनिया के लोग तो बोस्ट करते ही करते हैं, है कि नहीं? दुनिया के लोग घमंड करते ही है, घमंडी है दुनिया के लोग। अनबिलीवर्स आर प्राइडफुल पीपल. लेकिन सबसे बड़ा डेंजर क्या मालूम है? आत्मिक लोग स्पिरिचुअल प्राइड जब भी करते हैं, that is very dangerous. Spiritual pride is very dangerous. Hallelujah. मैं सब जानता हूँ, मुझे कोई सिखाने वाला नहीं है, मुझे कोई सिखाने की जरूरत नहीं है। I am a spiritual superior. ये सब आत्मिक spiritual pride is very dangerous. इसकी कोई गुंजाइश, इसकी कोई जगह नहीं होना चाहिए। तो प्राइड के जगह पर क्या होना चाहिए? उधर लिखा है प्राइड के जगह पर क्या होना चाहिए। बस फकर कहाँ रहा, उसकी गुंजाइश ही नहीं। कौन सी शरीयत के सबब से? क्या अमाल के शरीयत से? नहीं, बल्कि ईमान की शरीयत से। तो प्राइड के जगह पर मिलने वाला क्या होना चाहिए? Faith, your dependence on God. Faith का मतलब क्या है? Your trust on God. फकर करने वाला व्यक्ति, घमंड करने वाला व्यक्ति के अंदर फेथ नहीं होता, मालूम है आपको? The one who takes pride has no faith. जो घमंडी है ना, उनके लिए नहीं है सुसमाचार, अलीम नम्र के लिए सुसमाचार।
राइट? मत्ती का सुसमाचार दसवां अध्याय उसका छठवां वचन जरा देखिए। मत्ती दस का छह, पूरा वचन नहीं पढ़ेंगे, दस का छह नहीं, ग्यारह का छह, ग्यारह का छह, माफी चाहता हूं, ग्यारह का पांच, मत्ती ग्यारह का पांच के अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते फिरते हैं, कोढ़ी पाक साफ किए जाते हैं और बहरे सुनते हैं और मुर्दा जिंदा किया जाता है और गरीबों को खुशखबरी सुनाई जाती है। किसको सुनाई जाती है? गरीबों को। किसको सुनता है? गरीबों को, घमंडियों को नहीं। घमंडियों के लिए नहीं है सुसमाचार, गरीबों के लिए है। ग्यारह का पच्चीस जरा देखो, ग्यारह का पच्चीस। उस वक्त यीशु ने कहा, है बाप, आसमान और जमीन के खुदावंद, मैं तेरी हम्द करता हूँ कि तूने ये बातें दानाओं और अक्लमंद। घमंडी का मतलब क्या है? What is the meaning of pride? Intelligent and wise, जो अपने आँखों में, जो दुनियाई तौर से देखिए, इंटेलिजेंट और वाइस यहाँ पर पाप है करके नहीं कह रहा है। It is not wrong to be a wise and intelligent person, लेकिन यहाँ पर इंटेलिजेंट और वाइस का मतलब क्या है? प्रभु को जानने के लिए वो लोग दुनिया का इंटेलिजेंट और वाइस से इस्तेमाल कर कर प्रभु को जानने के लिए देख रहे हैं। समझ में आ रहे हैं? It's a worldly wisdom जो खुदावंद के साथ दुश्मनी है, खुदावंद के वचन के साथ दुश्मनी, the world's wisdom. तो ऐसे लोगों से परमेश्वर ने सुसमाचार को छुपा दिया, जीसस को छुपा दिया, फिर किसको जाहिर करके दिया? आगे लिखा है, और बच्चों पर जाहिर किया। <laughs> बच्चा मतलब यहाँ पर ये इन्फेंट है, इन्फेंट दूध पीने वाला बच्चा जो अपने माँ के ऊपर पूरा डिपेंडेंट है। ग्यारह का पाँच में गरीब, ग्यारह का पच्चीस में बच्चा। चैप्टर टेन में जरा आइए, मत्ती का सुसमाचार चैप्टर टेन उसका फोर्टी टू जरा देखें, चैप्टर टेन का फोर्टी टू। और जो कोई शागिर्दों के नाम से इन, इन चोटों में से किसी को सिर्फ एक प्याला ठंडा पानी ही पिलाए, तो मैं तुझसे सच कहता हूँ कि वो अपना अर्ज हरगिज ना खोएगा। वहाँ पर क्या लिखा है? चोटों में से, छोटा, लिटिल। आज कोई छोटा नहीं होना चाहता है, <laughs> सब लोग बड़ा होना चाहता।
है कि नहीं? कोई छोटा होना चाहता है? चर्च में ब्रदर चटाई डाल दो, ओ मैं, मैं डालने का पास्टर जी, छोटा होना नहीं चाहता है। वो एक, एक फैमिली है, गाड़ी नहीं है, आप जरा लेके आएगा सुबह थोड़ा आएगा, नहीं तो दोपहर को थोड़ा उधर से, पास्टर जी मैं जाना है, छोटा काम है ना। चर्च में कोई भी काम छोटा काम नहीं। Praise the Lord. इसलिए आपने देखा होगा हम लोग का कंबाइंड मीटिंग में खाना देने के लिए जब भी आएगा, खाना का सर्विंग में उधर मैं रहता है, क्योंकि खाली पुलपिट में वचन सर्विंग करने के लिए खाली नहीं बुलाया है, लोगों को प्लेट में खाना भी सर्व करने के लिए भी मुझे बुलाया है। तो मैं पास्टर ये छोटा काम मैं क्यों करूं? No, I never think like that. कोई भी काम छोटा नहीं है। ब्रदर सिस्टर, वो ग्रुप में थोड़ा एक मैसेज डाल दो, नहीं तो उसको जरा कॉल कर दो, वो ब्रदर को जरा आप जरा बात करो, नहीं तो उधर जरा विजिट करो। Not a small job, छोटा काम नहीं है। खुदावंद के बादशाही में सीईओ लोग नहीं है, खुदावंद के बादशाही में सारे सर्वेंट्स लोग हैं। हालेलुया, सारे सर्वेंट्स है। Everybody is called to serve. मेरा गाड़ी सर्विंग के लिए, मेरा घर सर्विंग के लिए। I myself is a servant of God and his people. Hallelujah. इसलिए हम अपने आप को प्रभु के सामने रखना। Am I thinking about myself as little? तीन बात हम लोग ने देखा। एक क्या है? नंबर वन, ग्यारह का पांच, गरीब, टोकास नहीं तो टोकोस। नंबर टू क्या है? इन्फेंट, बच्चा। नंबर थ्री, छोटा, लिटिल। ये सब घमंडियों के लिए नहीं है। घमंडी ये तीनों, घमंडी के अंदर ये तीनों चीज रहेगा ही नहीं। घमंडी बोलेगा I am rich, है ना। लबोदिकिया कलीसिया के बारे में हम लोग मालूम है ना, लबोदिकिया, लाओदिकिया कलीसिया, रेवलेशन चैप्टर थ्री, हम्म, क्या बोल रहे हैं वो लोग, जरा देखिए क्या बोलते हैं उनको, उनकी गवाही जरा सुनो, उनकी गवाही जरा सुनिए। आ, तीन का आ, सत्रह, तीन का सत्रह में देखो इनका गवाही कलीसिया का। तू जो कहता है कि मैं धनी हूँ, धनवान हो गया हूँ और मुझे किसी वस्तु की घटी नहीं है, और यह नहीं जानता कि तू अभंगा और तुच्छ और कंगाल और अंधा और नंगा है। That is the real picture. लेकिन ये लोग अपने बारे में क्या सोच रहे हैं? We are great, we are rich, हम लोग बच्चे लोग नहीं है। तो मेरे प्रियो, there is a negative pride, एक नेगेटिव घमंड है जिसकी कोई गुंजाइश हमारे चर्च के किसी बिलीवर के अंदर नहीं होना चाहिए, किसी भी बिलीवर के अंदर, इवन बाय their words. पंद्रह मिनट बात करेगा तो मालूम पड़ेगा ब्रदर के अंदर कौन सा घमंड, घमंड है। पंद्रह मिनट में पता चल जाता है सिस्टर के अंदर क्या है। तो हमारे अंदर किसी के अंदर भी वो गुंजाइश नहीं होना चाहिए प्रभु, आगे भी नहीं होना चाहिए, आज भी नहीं होना चाहिए, आगे भी नहीं होना चाहिए। हमारे अंदर किस बात का प्राइड होना चाहिए? What kind of pride? वो है हम लोग ने देखा Romans chapter five verses three में, टू में, हम खुदा के जलाल की उम्मीद पर फक्र करते हैं। This is the positive pride. हम लोग किस पर घमंड करते हैं? किस पर घमंड करते हैं? We take boasting, exalt in the glory of God. इस पर क्यों घमंड करते हैं मालूम है? क्योंकि तीन का तेईस में क्या लिखा है मालूम है? तीन का तेईस में हम लोग को मालूम है, इसलिए कि सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। All have sinned and fall short from the glory of the glory. प्रभु के जलाल से गिर गए। ये गिरा हुआ इंसान को उम्मीद मिले, जलाल मिलेगा, ये उम्मीद मिला है ना, ये उम्मीद पर, ये जलाल पर घमंड करते हैं। इस पर घमंड करते हैं मालूम है? प्रेज़ the Lord brother, आज यीशु आएगा, मैं उसके जैसा बन जाऊँगा, ये बोलकर हमें घमंड करना है। हालेलुया। आज ब्रदर सिस्टर यीशु आएगा, प्रभु के लोगों, we will become like Jesus. इस पर मैं और आप लोग घमंड करना है। In Jesus, his work.
सच में हम लोग क्या, हम लोग का इमेज लॉस्ट हो गया, राइट? जब ये आदम और हव्वा गिर गया पाप में, खुदावंद का जो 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 इमेज था, we were image bearers, वो इमेज कंप्लीटली बोलते हैं आ, वो वो पूरी तरह टेंट हो गया, वो पूरी तरह डेंट। गाड़ी जिस तरह जाके ठोकने के वक्त वो गाड़ी आउट ऑफ शेप हो जाता है, गाड़ी चल रहा है लेकिन आउट ऑफ शेप है। ये अभी हमारा हालत है कि नहीं? मैं कभी कभी कुछ कुछ गाड़ियों को रोड में देखता हूँ तो बहुत हंसे थे, कुछ डिक्की ऐसा खुला हुआ रहता है, देखा है ना आपने? उसका वो मडगाड़ ऐसा पूरा रोड पे ऐसा हिला हुआ रहता है, रस्सी के साथ बांधा हुआ। देखा है गाड़ी? This is our life. <laughs> गाड़ी चल रहा है, एक जगह से दूसरा जगह पे जा रहा है, सामान लेके जा रहा है, ऑफिस जा रहा है, ड्यूटी कर रहा है, है कि नहीं, बच्चों को पढ़ा रहा है, everything is going in routine. लेकिन ऊपर से प्रभु देखते तो बोलता पूरा डेंट है, ऊपर से लेके नीचे तक पूरा गया हुआ है, इट is dent. ये डेंट आदम और हव्वा के वजह से ही हमारे लाइफ में हुआ है। हर एक व्यक्ति का ऐसा डेंट है। ये डेंट यीशु में, यीशु मसीह में आएगा तो एक ही रात में क्लियर नहीं होता है, वो स्लोली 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 है, एक एक करके एक एक करके पार्ट क्लियर होके क्लियर होके क्लियर होके क्लियर होके ऐसे यीशु जब ये आएगा वो पूरा क्लियर हो जाएगा। ये उम्मीद पर फक्र करना चाहिए हमें, ये उम्मीद पर हमें घमंड करना चाहिए। हो जो लॉस्ट हो गया था, जो डेंट हो गया था, वो इमेज यीशु मसीह के वसीले से और रिपेयरिंग के पोजीशन पे है। वो उम्मीद मिल गया कि वो जो इमेज पूरी तरह डेंट हो गया था, एक दिन वो पूरी तरह क्या होने वाला है, परफेक्ट होने वाला है। हाँ, इसमें घमंड करने के बदले हम लोग क्या क्या छोटे छोटे चीज पर घमंड करते हैं मेरे प्रिय। हालेलुया। ग्रेजुअली इंक्रीजिंग ग्लोरी। दूसरा कुरिन्थियों तीन का अठारह जरा देखिए, दूसरा कुरिन्थियों तीन का थ्री एटीन मिला बोलो जरा पढ़िए, तीन का अठारह पढ़िए। दूसरा कुरिन्थियों तीन का अठारह, सेकंड कोरिन्थियंस थ्री एटीन।
मगर जब हम सब के बेनकाब चेहरों से खुदावंद का जलाल इस तरह मुनकिस होता है जिस तरह आईना में, तो इस खुदावंद के वसीले से जो रूह है हम उसी जलाली सूरत में दर्जा बदर्जा बदलते जाते हैं।
दर्जा दर्जा।
बदरजा।
बदलते जाते, बदला गया नहीं। We are been transformed from glory to glory, जलाल से जलाल में बदलते जा रहे हैं डेली। तो खुदा के जलाल में बदलता जाने का मतलब क्या है? वो जो डेंट है ना, जो गिरने के वजह से हो गया, वो थोड़ा थोड़ा करके माइन्यूटली क्लियर होते जा रहा है। आदम का वो जो स्वभाव है, जो पाप का नेचर का स्वभाव है, वो नेचर का स्वभाव धीरे धीरे से हटकर जीसस का स्वभाव, वो खुदावंद का स्वभाव स्लोली स्लोली आ रहा है। It is being transformed. पहला यूहन्ना तीन का एक, पहला यूहन्ना, First John chapter three verses one onwards. देखो क्या लिखा है, देखो, वो वर्ड कितना अच्छा है, देखो, बिहोल्ड, लुक। दूसरा कुछ भी आज नहीं देखा तो ये देखना जरूरी है। देखो, क्या देखना है? देखो बाप ने हमसे कैसी मोहब्बत की कि, कि हम खुदा के फर्जंद कहलाए, और हम हैं भी। दुनिया में इसलिए नहीं जानती कि उसने उसे भी नहीं जाना। अजीजों, हम इस वक्त खुदा के फर्जंद हैं और अब अभी तक ये जाहिर नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे। इतना जानते हैं जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसके मानिंद होंगे, क्योंकि उसको वैसे ही देखेंगे जैसा वो है। अभी अगला वचन जरा देखिए, तीसरा वचन। और जो कोई उससे ये उम्मीद रखता है, क्या उम्मीद? जीसस मुझे ये देगा, जीसस मुझे वो देगा, वो उम्मीद। जब वो जाहिर होगा हम भी उसके जैसा बनेंगे, ये उम्मीद। जिसके अंदर ये उम्मीद है, रखता है, अपने आप को वैसे ही पाक करता है जैसा वो पाक है। देखो, तो जिसके अंदर उम्मीद है, जिसके अंदर ये पॉजिटिव घमंड है, पॉजिटिव बोस्टिंग है, वो अपने आप को क्या करेगा? डेली पाक करेगा। वो देखेगा मेरे अंदर वो नेगेटिव घमंड है क्या अभी भी, क्या मैं अपने आप को अभी भी बड़ा समझता हूँ और अपने आप को खुदावंद के सामने, लोगों के सामने लिटिल समझता हूँ, पुअर।
इन्फेंट। तो अपने आप को तो तो ये जो जलाल पे हम जो जो गमन करते हैं, ये जलाल का उम्मीद हमें मिला। We have received the hope. ये होप मैंने जिस तरह शुरू में कहा, ये शायद मिलेगा, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है ब्रदर, ऐसा नहीं। यीशु मसीह ने मुझे आप लोग को धर्मी ठहरा दिया है और उसके फसल में पहुँच हो गई है, तो आगे वो जलाल भी जरूर हमें मिलेगा। It is a guaranteed. Praise the Lord. It is a guaranteed. ये पक्का है। Praise the Lord. Hallelujah. कैसा गारंटी है मिलेगा करके? ये उम्मीद हमारे अंदर, ये गारंटी जैसा क्यों है? कोलोसियो एक का सत्ताईस, Colossians one twenty seven, Colossians one twenty seven, जिन पर परमेश्वर ने प्रकट करना चाहा कि उन्हें ज्ञान, ज्ञान हो कि अन्य जाति में भी उस भेद की महिमा का मूल्य क्या है, और वो ये है कि मसीह जो महिमा की आशा है तुम पर रहता है। जलाल का उम्मीद मसीह है, वो मसीह तुम्हारे अंदर रहता है। ये itself is the proof that you will receive the glory. वो जलाल मिलेगा। Praise the Lord. तीन का चार, कोलोसियो तीन का चार, जब मसीह जो हमारा जीवन है प्रकट होगा तो तुम भी उसके साथ महिमा सहित प्रकट किए जाएँगे। Praise the Lord. फिलिपियो, फिलिपियो तीन का बीस और इक्कीस, Philippians three twenty and twenty one, मगर हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदावंद यीशु मसीह के वहाँ से आने के इंतजार में हैं। वो अपनी उस कुव्वत और उस कुव्वत की तासीर के मुहाफिक जिससे सब चीजें अपने ताबे कर सकता है, हमारे पस्त हाली के बदन की शक्ल बदलकर अपने जलाल के बदन की सूरत बनाएगा।
Praise the Lord. ये उम्मीद मुझे और आप लोग को मिला है। We have received this hope of the glory. और ये उम्मीद आने वाला बात खाली नहीं है। आप लोग को याद है मैं क्या बोला था? ग्लोरी एक दिन रिवील होगा और हम लोग उसके सूरत में पूरी एक दिन बदलते, बदल जाएँगे। लेकिन अभी क्या हो रहा है? बदलते जा रहे हैं, बदलते जा रहे हैं। कोई भी उस मुकाम पर इस दुनिया में नहीं पहुँचता। We are all been transformed from glory to glory, glory to glory. And when he comes, when he arrives, हम लोग पूरी तरह उसके जैसा होएँगे। ये उम्मीद हमको मिला। खो गया वह ग्लोरी थ्रू जीसस क्राइस्ट मुझे आप लोग को मिल रहा है। उम्मीद में बदल, जलाल में बदलते जा रहे हैं, कैसा मालूम पड़ेगा? How do we know that we are transform from glory to glory? कैसा मालूम पड़ रहा है? बैप्टिज्म लेने के टाइम मेरे सर के पीछे छोटा सा एक व्हाइट कलर का लाइट था, अभी पंद्रह साल हो गया, अभी ज्यादा लाइट हो गया सर के पीछे। ऐसा मालूम पड़ता है ग्लोरी हो ग्लोरी। नो नो नो, हमारे बॉडी से कोई लाइट नहीं बाहर जाता, जाता है? जीसस जब ये तैतीस साल दुनिया में चला, उनके सर के पीछे कोई लाइट था क्या? ऐसा बॉडी से ऐसा पूरा लाइट जा रहा था? नो। क्या है उसका मतलब? ग्लोरी से ग्लोरी में बदलते जा रहा का मतलब क्या है? You and me are becoming like Jesus daily, daily. That's how you know you are been transformed. Praise the Lord. प्रभु मुझे और आप लोगों को ऐसा शक्ति और सामर्थ्य दे। तीन ब्लेसिंग को देखा, रास्तबाज ठहराया हुआ बंदों का, बहनों का, भाइयों का, ब्रदर सिस्टर, बच्चों का जो रास्तबाज ठहराया है, उनका तीन blessing. Number one, they have peace with God. खुदा के साथ उनका क्या हुआ है? सुलह हुआ है। Second, we have obtained our introduction into this grace. हमें इंट्रोड्यूस किया खुदावंद के उस जलाल में, उस महिमा पर, उस फजल पर इंट्रोड्यूस्ड किया। Number three, we exalt in the hope of the glory of God. खुदावंद की जलाल की उम्मीद पर हम लोग क्या करते हैं? घमंड करते हैं, फख्र करते हैं। थ्री ग्रेट ब्लेसिंग्स और भी है, अगले हफ्ता हम लोग देखेंगे इसे। चौथा ब्लेसिंग को हम लोग अगले हफ्ता देखेंगे। अपने आप को प्रभु के हाथों में समर्पित करेंगे। मैंने जिस तरह शुरू में कहा, this is not for the pride, this is for those who are humble before the Lord. What is the meaning of humility? Surrendering ourselves To obey God, to obey his word, to think ourselves as little. हम अपने सामने, खुदावंद के सामने, लोगों के सामने लिटिल, छोटा समझना। अगर छोटा समझेंगे तो छोटे से छोटे काम भी करने के लिए हम तैयार हो जाएँगे। जिस दिन मैं बड़ा समझ गया, I will not do the work of a servant, मैं खादिम का काम नहीं करूँगा। Let's close our eyes. Let's submit ourselves.